अब अब ऑली मैं एक शुमगु पाद्याय वेलकम तू मंग बायो क्लासे श्र१ा आज का हमारे ऐक टॉपिक है और सूर्व प्लेंटेशन का मतलब क्या होता है इसके किटने टाइप्स होते हैं ये कहां पे सिच्टेट्ड होता है इन सब के बारे में आज हम डिटेल में explanation देखेंगे और ये जितना भी explanation होगा वो सिर्फ point wise होगा क्योंकि इस वाले जो topic है ना इसमें सिर्फ mcqs आते हैं यह class 11 का topic है तो हम पढ़ रहे हैं अभी sexual production flowering plant तो उसमें यह concept समझना जरूरी था इसलिए मैं यह topic explain कर रहा हूं तो देखो presentation यह क्या होता है यह जो होता है वो कुशन लाइक structure होता है ठीक है कुशन लाइक at which ovules are arranged देखो presentation एक कुशन लाइक structure है in the ovary जिसमें ovules जो होते हैं वो arrange होते हैं ठीक है तो यह वाला तुम्हें line समझाया presentation और कुशन लाइक structure at which ovules are arranged inside the ovary ठीक है यह इसका definition हो गया अब आता है हम इसके types पर इसके कितरे types होते हैं ठीक है तो प्लासेंटेशन के total five times होते हैं five types of हमारे इसे प्लासेंटेशन दे रखा है तो आव एक एक करके देखते हैं पहला अपना marginal ठीक है पहला presentation जो है अपना है marginal marginal in the sense यह जो वेंट्रल सुचर्स पर चेंट हो oui yes सभी मवैं हमगारा ये जो पाठ सामने देक हुं यह जो पाठ सामने वाला फेसें उसे यहां बोलता है वेंट्रल और जो पीछे वाला है वेंट्रल और तो यह मैंने पता दिया अब आते हैं यह जो तुम्हें दिख रहा है मातिनल वाला यह अपना पी का प्लांट है पी यानी मटर का यह यह प्लांट है मतर की दाने नहीं देखो यह दाने जो हैना मटर के यह ओ व्यूल्स है इसके पी के तो यह प्रज़ें प्रेज्थ inclusive और एंच रिज्टोड में हम पने आफम से कोषिण आया इस ही पॉइंट में से आएगा अगर फ्लेसले पेस्टेशन से सकते इसुपुशन इस तो यह दो प्लिठ वुंता हुआ यह दो अब देखो ुख इस बगर रहे होगा दोसरा यहां पर तीसरा यहां पर चौता होगा यह लेगाव हम्या से अरेंज होते हैं ठीक है लोगी अब पढ़ते हैं एक्साइब का फ्लेशंटा होता है वह दाइपना एक्जिन पोजीशन पे एक्जियल पोजीशन पे ठीक है जो पिल सेंटा होता है अपना एक्जियल पोजीशन पे और इसमें मल्टी लोकुलर देखो इस वाले डाइग्राम को मैं यहां पर बना रहा है पच्छे से मल्टी लोकुलर ओवरी होती है अब इसका हम एक्स्प्रेनेशन करते मैं इस अंदर वाले डाइग्राम को बना रहा है पहले तो यह सम्झों कि लोक्यूल का मतलब क्या होता है लोक्यूल का यह मतलब बता है कि एक कोई भी केमिटी या स्पेस तो देखो यहां पे सिंगल लोक्यूल है तो इसमें क्या होता है न अपना प्लेशी परेस्टेशन यहां से कुछ को जेश्चर पर सब्सक्राइब को यह थ्रद रोक्यूल हो गया तो ऐसे करकiau यह म问 carta वाली कंडिशन बना लेती है तो इस वाली कंडिशन को बोलेंगे मल्टी लोकिलर कंडिशन आजाब इसके जाम्पल्स होते हैं चाइना रोज शिट्रस और टोमेटो शिट्रस को लेमन फिर्ट्रस लेस लेमन ठीक है तो यह था अब आता है थार्ड वन पर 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 इन दसेंज यूनि लोकिलर और फॉल्स सप्टम्ड यूनि लोकिलर इसमें यह जो लोक्यूल है वह ऐसे है तो यह कई सारे इसमें सब्स होते नहीं है और इसमें एक उल मय तुम देख रहे हैं हुद ऐसे तो मैं गृट्री ब्रूट्र से पर यह थिके । यह वह रच clean को में इसके श्राइब अग्रिमान ऊच्काइब होता है इनर वाल पे यह यह तो पैनिकों इनर बॉल पे होगा यह तो प्रिद अब हम आते हैं फ्री सेंट्रल चे देखो कि यह होगी हमारा फ्री सेंट्रल कि इसके जांप बस होते हैं अपने दिया एंड प्रिया तुम ऐसे याद रखो दिया दिया यह सिर्फ एक समझाने के लिए बता रहा हूं कोई ओफेंड नहीं होगा देखो दिया एंड प्रिया और फ्री तो तुम इससे याद रख सकते हो डाई एंथस एंड प्रिम रोज प्रिम रोज ठीक है इसके एक्जापकल्स होगा प्रिम रोज यह जो होता है वो इसमें सेंट तो जाएं इसका तुम देख सकते हो गया तो संट्र लेक्शिस होता है और इसमें सब्ता नहीं होता है जो इस्टक्चर जो पर किसी भी रोक्यूल को दो पर्ट्स में डिवाट्स करें उसे मोलता है सब्सक्राइब शलो नेक्स पर आते हैं हम पैसल नेक्स्ट हमारा जो टाइप है वह बैसल में क्या होता है एक बेस आफ ओवरी वन पुव्य एड बेस आप प्लिसेंटा इसमें सिर्फ एक फुर्वियों होगा वह वह भी एक बेस आप प्लिसेंटा तो इसके एग्जांपल से आप कर सकते हो और इसके टाइप इसके ज्यादे इस टॉपिक से कुछ नहीं आता है यह तीसरी बार में लेक्टर रिकॉर्ड कर रहा हूं दो बार कुछ ने कुछ दिक्कत आ जा रही थी तो इसलिए थोड़ा स्पीड में हो गया और थोड़ा पता नहीं कैसे आया होगा अगर नहीं समझ बजने वाला थानी सिर्फी स्ट्रक्चर था और इसका एक्जांपल्स थे हैं तो आयोब समझ मैं हुआ हुआ चलो फिर मिलते हैं निक्ट क्लास में